Hello friends, welcome back to the channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ class 9 sanchayan से एक और इम्पॉर्टेंट chapter जिसका नाम है गिल्लू। तो फ्रेंड्स, इस chapter के जो लेखिका हैं उनका नाम है महादेवी वर्मा। तो फ्रेंड्स, चलिए इस chapter का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। लेखिका कहती हैं कि आज जूही के पौधे में एक कली निकल आई है जो पीले रंग की है। तो जूही जो है वो एक फ्लावर का टाइप होता है जिसका फ्लावर जो होता है वो पीले रंग का होता है। तो यहाँ पर जो लेखिका है वो जूही के पौधे के पास जाकर खड़ी हैं और वो कह रही हैं कि उसमें एक पीले रंग का फूल खिला हुआ है। उस कली को देखकर यानी कि उस फूल को देखकर लेखिका को उस छोटे से जीव की याद आ गई जो उस जूही के पौधे की हरियाली में छिपकर बैठा रहता था। और जब लेखिका उसके पास पहुंचती तो वह लेखिका के कंधों पर कूदकर लेखिका को चौंका देता था। हर समय लेखिका को उन पीली कलियों की तलाश रहती थी, यानी कि पीले फूल की तलाश रहती थी, पर आज से उन्हें छोटे से जीव की तलाश रहती है। परंतु लेखिका कहती हैं कि अब तो वह छोटा जीव इस जूही के पौधे की जड़ में मिट्टी बनकर मिल गया होगा। लेखिका यह भी अंदाज़ा लगाती हैं कि क्या पता वह उस पीली कली के रूप में यानी कि वह उस पीले फूल के रूप में आकर लेखिका को चौंकाने के लिए ऊपर आ गया हो, यानी कि वह पीला फूल बनकर खिल गया हो। तो यहाँ पर लेखिका जो है वो अपनी पालतू गिलहरी के बारे में हमें बता रही हैं जो अब मर चुकी है और लेखिका ने उसे उस जूही के पौधे की जड़ में दबा दिया था। तो अब लेखिका जो है वो हमें बताती हैं कि उन्हें वो गिलहरी कैसे मिली और वो गिलहरी के साथ कैसे रहा करती। तो लेखिका कहती हैं कि अचानक एक दिन जब वह सुबह उठकर अपने कमरे के बरामदे में आई तो उन्होंने देखा कि दो कौवे एक गमले के चारों ओर चोंच मार मार कर कभी छुप जाते हैं फिर कभी आकर फिर से चोंच मार रहे थे। तो वो ऐसा खेल खेल रहे थे। लेखिका कहती है कि ये कौवा भी बहुत ही ज़्यादा अनोखा पक्षी होता है, अजीब पक्षी होता है, क्योंकि एक साथ ही दो तरह का व्यवहार सहता है वो। कभी तो उसे बहुत ही ज़्यादा आदर मिलता है, आदर यानी कि सम्मान मिलता है, वहीं कभी उसे बहुत ज़्यादा अपमान भी सहना पड़ता है। जैसे कि हमारे जो बेचारे पुरखे होते हैं, पुरखे यानी कि जो जनरेशन्स जो मर चुके होते हैं उन्हें पुरखे कहा जाता है, ओके। तो वो ना तो गरुड़ के रूप में आ सकते हैं, ना ही वो मयूर के यानी कि मोर के रूप में आ सकते हैं और ना ही हंस के।
तो उन्हें पितर पक्ष में, यानी कि जब हम उनका श्राद्ध मनाते हैं तो वो हमसे कुछ पाने के लिए कौवा बनकर ही हमारे सामने जो है वो उन्हें प्रकट होना पड़ता है। इतना ही नहीं, हमारे दूर रहने वाले रिश्तेदारों को भी अपने आने का संदेश इनके कानों को न भाने वाली आवाज़ में ही देना पड़ता है। यानी कि आप लोगों ने सुना होगा कि बहुत सारे लोग जो है वो कहते हैं कि अगर तुम्हारे घर के सामने जो है वो कौवा चिल्ला रहा है, इसका मतलब है कि तुम्हारे घर पर अवश्य ज़रूर ही कोई तुम्हारा दूर का रिश्तेदार आने वाला है। तो यही लेखिका जो है वो कहती हैं कि वो हमें अपने रिश्तेदारों का आने का संदेश भी देते हैं कि हाँ आज तुम्हारे घर रिश्तेदार आने वाला है। फिर लेखिका कहती हैं कि वहीं जहाँ एक ओर कौवों को इतना सम्मान मिलता है, वहीं दूसरी ओर हम कौवों और काँव काँव करने को अपशगुन के अर्थ में प्रयोग करते हैं। लोग कहते हैं काँव काँव जब कौवे जो है करते हैं, इसका मतलब वो अपशगुन होता है। तो यहाँ पर कौवों को अपमान सहना पड़ रहा है और कौवों को अपने आंगन से भगाकर उसका भी अपमान करते हैं। तो इस तरह हमने देखा कि कौवों को सम्मान भी दिया जाता है और अपमान भी दिया जाता है। फिर लेखिका जो है वो कहती हैं कि जब वह कौवों के बारे में सोच रही थी तभी अचानक से उसकी उस सोच में कुछ रुकावट आ गई, क्योंकि उनकी नज़र गमले और दीवार को जोड़ने वाले भाग में छिपे एक छोटे से जीव पर पड़ी, यानी कि उनको कुछ गमले में दिखाई देता है। जब लेखिका पास जाकर देखती हैं तो उन्होंने पाया कि वह छोटा सा जीव एक गिलहरी का छोटा सा बच्चा है जो अवश्य ही अपने घोंसले से नीचे गिर पड़ा है और अब कौवे उसमें अपना भोजन खोजते हुए उसे चोट पहुंचा रहे हैं। उस छोटे से जीव के लिए उन दो कौवों की चोंचों के दो घाव ही बहुत थे, इसलिए वो बिना किसी हरकत के, यानी कि बिना किसी मूवमेंट के वो उस गमले में लिपटा पड़ा था। तो उस गिलहरी के बच्चे को चोट लगी हुई थी। तो लेखिका कहती हैं कि उस गिलहरी के बच्चे की इतनी ख़राब हालत देखकर सबने कहा कि कौवे की चोट का घाव लगने के बाद यह बच नहीं सकता, इसलिए इसे ऐसे ही रहने दिया जाए। परंतु लेखिका का मन नहीं माना। लेखिका ने उसे धीरे से उठाया और वो अपने कमरे में ले गई। फिर रुई से उसका खून साफ किया और उसके ज़ख्मों पर पेनिसिलिन नामक दवा का मरहम लगाया। फिर लेखिका ने रुई की पतली बत्ती बनाई, यानी कि रुई को एकदम पतला कर लिया और फिर उसे दूध में भिगोकर जैसे जैसे वह उसके मुंह के पास लेकर गई ताकि वो दूध पी ले, लेकिन उन्होंने देखा कि वो अपना मुंह नहीं खोल पा रहा था और जो दूध की बूंदें थी वो मुंह के दोनों कोने से नीचे गिर जा रही थी।
कई घंटे तक इलाज करने के बाद उसके मुंह में एक बूंद पानी टपकाया जा सका। तीसरे दिन वह इतना अच्छा और निश्चिंत हो गया कि वह लेखिका की उंगली अपने दो नन्हे पंजों से पकड़कर और अपनी नीली कांच के मोतियों जैसी आंखों से इधर उधर देखने लगा। यानी कि उसकी आंखें जो थी वो नीली थी, तो उसी को लेखिका ने नीली कांच की मोतियों जैसी आंखें कहा है। तो लेखिका ने उसका बहुत ही अच्छे से ध्यान रखा, जिसके रिज़ल्ट में क्या हुआ कि तीन चार महीने में वो एकदम तंदुरुस्त, एकदम स्वस्थ हो गया और वो अपने चिकने रोए यानी कि उसका जो फर था और उसकी जो पूंछ थी और उसकी जो चंचल चमकीली आंखें थी वो सबको हैरान करने लगी थी। यानी सब लोग उसे देखकर चौंक गए कि उसे कितनी चोट आई थी कुछ ही महीनों पहले और अब देखो वो कितना स्वस्थ हो गया है, हेल्दी हो गया है। अर्थात वह बहुत आकर्षक बन गया था और वो बहुत ज़्यादा ही अट्रैक्टिव भी हो गया था और वो बहुत ज़्यादा ही क्यूट लग रहा था। तो लेखिका फिर कहती है कि उन्होंने उस गिलहरी को केवल अब एक जाति ना रख कर, यानी कि उन्होंने उस गिलहरी का नाम रख दिया था, अब उसका नाम गिल्लू रखा था, उन्होंने उसका नाम गिल्लू रख, सब उसे अब गिल्लू कहकर पुकारते थे। लेखिका ने एक फूल रखने की हल्की सी डाली में रुई बिछाई और एक तार की मदद से उसे खिड़की पर टांग दिया। दो साल तक यही फूल रखने की जो हल्की सी डाली थी, यही गिल्लू का घर था। लेखिका कहती हैं कि वह खुद से ही अपने इस घर को झुलाता और झूलने के मज़े लेता और जो कांच के गोले होते हैं उनके ही तरह अपनी सुंदर आंखों से न जाने खिड़की से बाहर क्या क्या देखता और न जाने क्या समझता था। परंतु उसकी समझदारी और दिन भर के उसके सभी कामों को देखकर सब हैरान रह जाते थे। फिर लेखिका कहती हैं कि जब वह लिखने बैठती तब अपनी ओर लेखिका का ध्यान आकर्षित करने की गिल्लू की इतनी तेज़ इच्छा होती कि उसने एक बहुत ही अच्छा उपाय खोज निकाला था। वह लेखिका के पैर तक आता था और तेज़ी से पर्दे पर चढ़ जाता था और फिर उसी तेज़ी से उतर जाता था। उसका यह इस तरह से पर्दे पर चढ़ना और उतरने का काम तब तक चलता रहता जब तक लेखिका उसे पकड़ने के लिए नहीं उठती थी। लेखिका गिल्लू को पकड़कर एक लंबे लिफाफे में यानी कि एनवेलप में इस तरह से रख देती थी कि उसका जो आगे वाला दो पंजा और सर के अलावा उसका बाकी पूरा छोटा सा शरीर लिफाफे के अंदर बंद रहता था।
इस तरह बंद रहने के कारण वह फिर से उछल कूद करके लेखिका को परेशान नहीं कर पाता था। इस अनोखी स्थिति में, यानी कि इस अनोखी सिचुएशन में भी कभी-कभी वह घंटों मेज पर दीवार के सहारे खड़ा रहकर गिल्लू अपनी चमकीली आंखों से लेखिका को देखता रहता था कि लेखिका क्या-क्या काम कर रही है। लेखिका कहती है कि जब गिल्लू को उस लिफाफे में बंद पड़े पड़े भूख लगने लगती तो वह चिक चिक की आवाज़ करके मानो लेखिका को सूचना दे रहा होता कि उसे भूख लग गई है। और जब लेखिका उसे काजू या बिस्किट देती तो वो उसी स्थिति में लिफाफे के अंदर ही अपने बाहर वाले पंजों से उन बिस्किट या काजू को पकड़कर उसे कुतरता। लेखिका के घर में रहते हुए फिर गिल्लू के जीवन का पहला स्प्रिंग सीज़न आया। नीम चमेली की खुशबू लेखिका के कमरे में धीरे धीरे फैलने लगी। लेखिका कहती है कि बाहर की गिलहरियाँ उसके घर की खिड़की की जाली के पास आकर चीख चीख करके न जाने क्या कहने लगी, जिसके कारण गिल्लू खिड़की से बाहर झांकने लगा। गिल्लू को जाली के पास बैठकर अपनेपन से इस तरह बाहर झांकते देखकर लेखिका को लगा कि इसे आज़ाद करना अब ज़रूरी है। लेखिका कहती हैं कि गिल्लू को खिड़की से बाहर देखते हुए देखकर उन्होंने खिड़की पर लगी जाली की कीलों को निकालकर जाली का एक कोना खोल दिया और इस रास्ते से गिल्लू जब बाहर गया तो उसे देखकर ऐसा लगा जैसे बाहर जाने पर सचमुच ही उसने आज़ादी की सांस ली हो। इतने छोटे जीव को घर में पले कुत्ते बिल्लियों से बचाना भी एक बहुत बड़ी परेशानी ही थी, क्योंकि वह आज तक केवल घर में ही रहता था, इसलिए बाहर जाने पर उसे बाहर के खतरों से बचाने में भी काफ़ी परेशानी हुई। लेखिका को ज़रूरी कागज़ों पत्रों के कारण बाहर जाना पड़ता था और उसके बाहर जाने पर कमरा बंद ही रहता था, उनका जो रूम था वो बंद ही रहता था। लेखिका कहती हैं कि जैसे ही वह कॉलेज जाने के लिए अपने कमरे से बाहर आती थी, गिल्लू भी अपनी खिड़की की जो खुली जाली थी उस रास्ते बाहर चला जाता और दिन भर गिलहरियों के झुंड का नेता बना हर एक डाल से दूसरी डाल पर उछलता कूदता रहता और ठीक चार बजे वह खिड़की से भीतर आकर अपने झूले पर झूलने लगता। लेखिका कहती हैं कि गिल्लू को उसे चौंकाने की इच्छा न जाने कब और कैसे पैदा हो गई थी। कभी वो फूलदान यानी कि जो फ्लावर वास होता है उसमें छिप जाता था, कभी वो पर्दे के पीछे छिप जाता था, तो कभी जो जूही के फूल के पत्तियां होती हैं उनके पीछे छिपकर लेखिका को चौंका देता था।
लेखिका कहती हैं कि गिल्लू उसके पाले हुए सभी पशु पक्षियों में से सबसे अलग था, क्योंकि वह लेखिका के द्वारा बनाए गए सामान्य यानी कि जो सिंपल नियम थे उसका भी वो पालन नहीं करता था। लेखिका जैसे ही खाने के कमरे में पहुंचती, वह भी खिड़की से निकलकर आंगन की दीवार और बरामदा पार करके मेज पर पहुंच जाता था और लेखिका की थाली में बैठ जाना चाहता था। बहुत मुश्किल से लेखिका ने उसे थाली के बाहर बैठना सिखाया, जहां बैठकर वह लेखिका की थाली में से एक एक चावल उठाकर बड़ी सफाई से खाता रहता था। काजू गिल्लू का सबसे मनपसंद भोजन था, यानी कि काजू उसका फेवरेट था। और यदि उसे कई दिनों तक काजू नहीं दिया जाता था तो वो या तो दूसरी चीज़ों को लेना बंद कर देता था या फिर झूले से नीचे उन्हें फेंक दिया करता था। लेखिका कहती हैं कि उसी बीच उन्हें मोटर दुर्घटना में घायल होकर कुछ दिन अस्पताल में रहना पड़ा, यानी कि उनका एक्सीडेंट हो गया था जिसकी वजह से उन्हें कुछ दिनों तक हॉस्पिटल में रहना पड़ा। उन दिनों जब कोई लेखिका के कमरे का दरवाज़ा खोलता तो गिल्लू अपने झूले से उतरकर दौड़ता, उसे लगता कि लेखिका आई है। और फिर जब वह लेखिका की जगह किसी और को देखता तो वह उसी तेज़ी के साथ अपने घोंसले में जाकर बैठता। जो भी लेखिका के घर में जाता था वो गिल्लू को काजू दे आता था। परंतु जब लेखिका हॉस्पिटल से लौटकर आई तो वो एक दिन गिल्लू की झूले की सफाई कर रही थी तो उसमें उन्हें काजू भरे पड़े मिले, जिनसे लेखिका को पता चला कि उन दिनों वो अपना मनपसंद खाना भी बहुत कम खाता रहा। तो जब लेखिका उसके पास रहती थी तो वो तकिए पर लेखिका के सर के पास बैठकर वो अपने नन्हे नन्हे पंजों से लेखिका के सिर और उसके बालों को इतने धीरे धीरे सहलाता रहता कि जब वह लेखिका के सिरहाने से हटता तो लेखिका को ऐसा लगता जैसे उसकी कोई सेविका उससे दूर चली गई हो। लेखिका कहती हैं कि गर्मियों में जब वह दोपहर में अपना काम करती रहती तो गिल्लू ना तो बाहर जाता था और ना ही वो अपने झूले में बैठता था। गिल्लू ने लेखिका के नज़दीक रहने के साथ साथ गर्मी से बचने का एक बहुत ही अच्छा उपाय खोज निकाला था। वह लेखिका के पास रखी हुई सुराही पर लेट जाता था। सुराही जो है वो एक बर्तन होता है जिसका जो नेक होता है वो बहुत ही ज़्यादा लंबा होता है, उसमें पानी रखा जाता है। ओके, जिससे वह लेखिका के नज़दीक भी बना रहता और ठंडक भी उसे मिलती रहती। इस तरह उसने दो काम एक साथ करना सीख लिया था। लेखिका कहती हैं कि गिलहरियों के जीवन का समय दो वर्ष से अधिक नहीं होता है, यानी कि दो वर्ष से ज़्यादा, दो साल से ज़्यादा गिलहरियाँ नहीं जीती हैं। इसी कारण की वजह से गिल्लू की जीवन यात्रा का अंत भी नज़दीक आ ही गया। दिन भर उसने ना तो कुछ खाया और ना ही वो बाहर गया। रात में अपने जीवन के अंतिम क्षण में भी वह अपने झूले से उतरकर लेखिका के बिस्तर पर आया और अपने ठंडे पंजों से लेखिका की वही उंगली पकड़कर हाथ से चिपक गया जिसे उसने अपने बचपन में पकड़ा था, जब वह मृत्यु के समीप पहुँच गया था। लेखिका कहती हैं कि गिल्लू के पंजे इतने ठंडे हो रहे थे कि लेखिका ने जाग कर हीटर जलाया ताकि उसके पंजों को गर्मी मिल सके, परंतु सुबह की पहली किरण के साथ ही वह किसी और जीवन में जागने के लिए सो गया, यानी कि उसकी मृत्यु हो गई, वो मर गया। लेखिका ने गिल्लू के मरने के बाद उसका झूला उतार कर रख दिया और खिड़की की जाली को भी बंद कर दिया, परंतु गिलहरियों की जो नई जनरेशन थी वो जाली के दूसरी ओर यानी कि बाहर की तरफ से वो चीख चीख करती ही रहती हैं और जूही के पौधे में भी बसंत आता ही रहता है, यानी कि स्प्रिंग सीज़न आता ही रहता है। जूही का जो फूल था उसके लता के नीचे ही, यानी कि उसकी जो डाली थी उसके नीचे ही लेखिका ने गिल्लू को दफनाया था, क्योंकि गिल्लू को वह लता सबसे ज़्यादा अच्छी लगती थी। लेखिका ने ऐसा इसलिए भी किया था क्योंकि लेखिका को विश्वास था कि गिल्लू जो है वो स्प्रिंग सीज़न में एक छोटा सा पीला रंग का जूही का फूल बनकर खिल जाएगा और यह लेखिका को एक अलग तरह का संतोष देता था, सेटिस्फैक्शन देता था। तो ये था हमारा चैप्टर। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।